भगोड़े खालिस्तानी अलगाववादी Amritpal Singh यूनाइटेड किंगडम की नागरिकता लेना चाहता है, यानी भागने का पूरा इंतजाम कर चुका है। खुफिया सूत्रों ने कहा है और ये जानकारी दी है। कहा गया है कि Waris Punab De के नेता ने फरवरी में ब्रिटिश नागरिकता के लिए आवेदन किया था। Amritpal Singh ने इस आधार पर ब्रिटेन की नागरिकता मांगी थी क्योंकि उसकी पत्नी किरण कौर ब्रिटेन की नागरिक है। सूत्रों के मुताबिक अमृतपाल का आवेदन ब्रिटिश अधिकारियों के पास सभी पेंडिंग है और उन्हें इस मामले पर फैसला लेना बाकी है। अधिकारियों ने कहा, दरअसल अलगाववादी नेता स्थानीय अधिकारियों और नागरिक समाज के माध्यम से अपने खिलाफ बनाए जा रहे दबाव और माहौल को समझता है और इसलिए ब्रिटेन की नागरिकता चाहता था और देश छोड़कर निकलने की खुफिया योजना बना रहा था। खुफिया सूत्रों ने कहा कि सिख समुदाय द्वारा उसे बदनाम किया गया और वो ब्रिटेन के लिए भारत से सुरक्षित बाहर निकलना चाहता है। Waris Punab De के प्रमुख अमृतपाल सिंह के खिलाफ सातवें दिन भी सर्च ऑपरेशन चल रहा है। इस दौरान बड़ी खबर सामने आई कि Amritpal Singh यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन की नागरिकता लेना चाहता है, जिसके लिए उसने फरवरी में आवेदन किया। अमृतपाल की पत्नी किरण कौर ब्रिटेन की ही है। इस आधार पर अमृतपाल द्वारा ब्रिटेन की नागरिकता मांगी गई थी। हालांकि जिस तरीके से कहा गया कि ब्रिटेन में अभी भी उसका एप्लीकेशन पेंडिंग है, उस पर कोई फैसला नहीं हुआ है, लेकिन Waris Punab De का प्रमुख अमृतपाल सिंह स्थानीय अधिकारियों और नागरिक समाज के माध्यम से ये पूरी प्लानिंग कर रहा है। वजह बहुत सारी है जिसकी वजह से वो देश छोड़कर ब्रिटेन में बसने को जा रहा है। अधिकारियों का ये भी कहना है कि नशे के तस्कर और खालिस्तानी समर्थक अमृतपाल की वित्तीय मदद करते थे। इसके अलावा आईएसआई द्वारा उसे हथियारों, गोला बारूद की मदद भी की जा रही थी। अधिकारियों ने कहा कि अमृतपाल खुद को समाज सुधारक के तौर पर पेश कर रहा था और एक नशा मुक्ति केंद्र भी संचालित कर रहा था। अधिकारियों ने जानकारी दी, कहा कि जिन नशा मुक्ति केंद्रों Waris Punab De संगठन की तरफ से संचालित किए जा रहे थे, दरअसल उनका इस्तेमाल हथियार जमा करने के लिए होता था। इन नशा मुक्ति केंद्रों पर कोई डॉक्टर नहीं रखे जाते थे, बल्कि कम गुणवत्ता वाले सस्ते एंटीडोट्स थे, जिससे उनको नशीले पदार्थों पर निर्भर रहना पड़ता था। इन केंद्रों पर अमृतपाल के फरमान का पालन किया जाता था। अगर कोई उसके आदेश का पालन नहीं करता तो उसे पीटा जाता था। अधिकारियों का कहना है कि अमृतपाल धर्म की आड़ में अपने मकसद में कामयाब हो रहा था। खालिस्तान समर्थक Amritpal Singh के खिलाफ चल रही इस पुलिस या कार्रवाई की गूंज विदेशों में भी सुनाई दी। इसके विरोध में ब्रिटेन के लंदन स्थित भारतीय उच्चायोग में खालिस्तान समर्थकों और अलगाववादियों ने भारतीय झंडे को हटाया था और खालिस्तानी झंडा लगाया। हालांकि बाद में उससे भी बड़ा तिरंगा वहां पर लगा दिया गया। इस पर दिल्ली से लंदन तक बवाल मचा हुआ था। Amritpal Singh और उसके संगठन के खिलाफ चल रही पुलिस या कार्रवाई को लेकर विदेशों में विरोध प्रदर्शन देखने को मिले थे। ब्रिटेन में Amritpal Singh के समर्थन में खालिस्तान समर्थक विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। सोशल मीडिया पर कई वीडियो वायरल हो रहे थे, जिसमें देखा जा रहा था कि खालिस्तान का झंडा लिए अलगाववादी भारतीय उच्चायोग के सामने प्रदर्शन कर रहे थे। एक मीडिया रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से पता चला कि जब किरणदीप कौर से पूछा गया कि उसकी अमृतपाल से मुलाकात कैसे हुई, तो उसने कहा कि दोनों की दोस्ती सोशल मीडिया के जरिए हुई।
किरणदीप कौर ने बताया कि खालिस्तान को लेकर दोनों के विचार मिलते थे, जिसके चलते दोनों में संबंध गहरे हो गए। इसके बाद तय हुआ कि दोनों भारत में 10 फरवरी को शादी करेंगे। इसके अलावा पुलिस ने किरणदीप कौर की सास बलविंदर कौर से पूछताछ की, पूछा उनकी बहू करती क्या है, जिस पर उन्होंने बताया कि उनकी बहू घर से ऑनलाइन काम करती है। अमृतपाल सिंह ने इसी साल 10 फरवरी में यूके में रहने वाली एनआरआई किरणदीप कौर से शादी की। शादी गुपचुप तरीके से हुई। अमृतपाल सिंह के पैतृक गांव जल्लूपुर खेड़ा में शादी की गई। इससे शादी के ज्यादा फोटोग्राफ्स नहीं हैं। अमृतपाल सिंह ने अपनी शादी के बाद कहा था कि उसकी पत्नी उसके साथ पंजाब में रहेगी, क्योंकि वो शादी रिवर्स माइग्रेशन का संदेश था और वो चाहता था कि सभी पंजाबी प्रवासी राज्य में लौट आएं। किरणदीप का परिवार कथित तौर पर जलंधर का है।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएँ खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।